करोना में सुलक्षवरलों की बड़ी काम्यावी दो जगवों पर चल रहे एम काउंटर वे तीन आतंकी धे नए मंत्रिया समालेंगे कामकाच प्रधान मंत्री मोदी ने बुलाई कैबिनेट और काउंसल मिनिस्टर की मीटिंग हिमाचा प्रदेश के पूर्मुक्य मंत्री वेर भर्दर सेंग कानिदन आईजी एमसी शिम्ला में थे भरती COVID-19 का लाम्डा वेरियन तीस से अधिक देशों में फैला डिल्टा वेरियन से भी ज़्यादा मंत्री बंडल चूटने पर चलका बाबूल सुप्रियों का दर्द लिखा इस्तिफा देने के लिए कहा गया है अपने लिखी दुखी करोना महामारी से इस वक्त पूरी दुख रही है अब तक करोना की तमाम नए वेरियन मिल चुके है जो इस महामारी को और खतरनाक बना रहे है मलेशिया के सवास मतरालिक म्ताबिक करोना का नया लांडा वेरियन दुनिया के तीस से जादा देशों में फाइल इसे वारियन आफ इंटरेस्ट कहा है मलेशिया हेल्थ मिनिस्ट्री ने सुमवार को ट्वीट कर बताए कि कोरोना का नया लामडा ट्रेन सबसे पहले पेरू में मिला था जहां इस वक्त हमारी की वज़ा से मृत्ति उदर दुनिया भर में सबसे आधिक है जिसको लेकर तमाम तरह की चंता जाहिर की जा रही है तिस से अधिक देशों में भी फैल चुका इसकी भी पुष्टी की गई है तो तीस से अधिक देशों में फैला लैमडा वैरियंट बता देए ये डल्टा प्लस वैरियंट से भी खतरनाक घातक बताये जा रहा है जिसको लेकर चिंताएं बढ़ गई है तो पीरू में इसके केसे सबसे अधिक पहले मिले है क्योंकि मृत्यु दर जो है सबसे अधिक वही पर है मौसर विभाग ने दक्षिन पश्चिम मौनसुम के फिर से जोर पकड़ने का अनुमा लगा है पश्चिमी तर्ट में बारश की तीवरता नौइ जोलाय से बढ़ने की समभावना है पूरवातर भारत में बारश की तीवरता नौज़नाई तक कम होने की समभावना है अरख सागर के अपर दक्षिन पश्चिम मौनसुन के माफ की जगा मजबूत होने के कारण 9 जुलाई से पश्चिमी तट पर बारश में तेज होने की समावना है कोकर और गोवा तटिये करनाटक केरल माहे में 9 जुलाई से भारी से बहुत भारी वर्षा होने की समावना है विवाग की ओर से कहा गया है कि आठ जुलाई से दक्षिन पश्चम मौनसूम के फिर से जोर पकड़ने के कारण 9 जुलाई से कई इलाकों में बारिश हो सकती है। कश्मीर में सुरक्षा बलो को बड़ी कामियाबी हाथ लगी है। दक्ष煮 कश्मीर के दो जगहों पर एक साथ चल रहे एंकाउंटर में सुरक्षा बलो ने कुल तीन आतंकियों को धेर कर दिया। में पुलवामाम में भी एंकाउंटर में एका आतंकी मारा गया है। बता दे कि आज हिजबुल मुजाहिदीन कमांडर रहे बुरहान वानी की मौत को 5 साल पूरे हो गए है, 8 जुलाई 2016 को कोकेर नाग में बुरहान वानी मारा गया था, उसके बाद से हर साल अंतंकी 8 जुलाई को हमले की फिराग में रहते हैं, लेकिन ऐसा कुछ कदम उठाने से पहले ही सुरक्षाबलों ने उनका काम तमाम कर दिया, सुल्तानपूर पहुचे, सांसद मेंका गांदी ने लंबू अविधान सबाद छेतर के विभिन गाओं में दौरा किया, इस दौरा नोरों ने प्रात्मिक स्वासकेंद्र की भी हालत देकी, साथ ही गाओं में चौप उसे बहुत दुखी थी, आवाज 140 सड़क समेट तमाम योजनाओं में शिकायद मिल रही है, लेहाजा अब नए कारेकाल में सांसद मेंका गांदी ने अनरोत किया है कि प्रधान इमानदारी से कारे करें महोबजनपत में प्रशासने कन देखी के चलते गाओं बधाली की काकरप पहुच चुका है, गौशाला, अन्ना मवेशी, बिजली और पलायन की समस्या इस गाओं में विकास की दुहाई देती, सरकारी वादों की पोल खोल रही है मता दे कि मुंदेल घंट के महोबजनपत की गाओं सलारपुर में अन्ना मवेशी की समस्या से जूज रहे ग्रामीनों द्वारा हर साल गौवंश के लिए चारे पानी और रखरखाव का इंतिजाम किया जाता है, इस गाओं में मवेशी के लिए ग्रामीनों को ही अपनी जे सेवा खुद करनी पड़ रही है। चालिस पचाच जानबर हैं, वो बच गए हैं, क्योंकि हम बेवस्ता इसलिए बनाते हैं कि रात रात ना दे रखाते हैं जानबरों को तो फस्तान में किसानों द्वारा बड़े आंदोनन की चितावनी के बाद आकरकार तिकोनिया पार्क का ताला खोल दिया गया, जिलाद का चेर्मेन बबिता जैस्वाल और उनके पती अजे जैस्वाल द्वारा बंद कर दिये गए थे, इसी को लेकर लोगों में खासा क्रोश था जैस्वाल द्वारा बंद किया है, कि वहां पे उन्होंने राश्री द्वज इंस्टॉल किया है, उसकी सुरक्षा के लेकिया है, हलांकि अभी हमारे एडियम प्रशासन साब ने उनसे पालिका प्रशासन से बात की तो, कि इस प्रकार्स इसको बंद ना किया जाए, केवल यह रहा है कि उन जिनको वहां पे प्रदर्शन या कोई भी इसको कारवाई करनी है, उनको प्रायर इंटिमेशन देदे नकर पालिका को और जगह की विवस्था को ना बेगाड़े, कोई वहां पे इस प्रकार की गंद्गी या तो, लखनों के सदर तहसिल में देश में प्रेटोल और डीजल की बढ़ते दामों को लेकर कॉंग्रेस महिला प्राकोष्ट की अध्यक समेथ दरजन कारी करताओं ने धना प्रदर्शन दिया, धरने पर बैटी महिला उने थाली लेकर केंद्ग सरकार का विरोध किया, इस दोरा ट्रेनी, SDM और कॉंग्रेस महिलाओं के बीच जड़ब भी हुई, अलाकि मामले को शांत करने के बाद मम्ता चौधरी ने SDM को ग्यापन सौपा, उन्होंने कहा कि अगर जल्द ही महंगाई कम नहीं हुई तो प्रदेश में बड़ा अंदोलन करा जाएगा और यह कि सदर तहसील में बढ़ती हुई महंगाई और भाश्पा सरकार के विरोध में कॉंग्रेस पार्टी की महिलाओं के द्वारा थाली बजाकर विरोध प्रदेशन क्या गया महिला जिलाद द्यक्ष के अनुसर वर्तमान सरकार की वज़ा से महंगाई आस्मान चूरे है पेट्रोल डीजल के दाम बढ़ने से आदम आदमी भू को मरने पर विवश हो रहा है अगरा के खेरागर तहसीर में कॉंग्रेस की जिलाद द्यक्ष रागवेंद्र सिंग मीनू ने खेरागर तहसीर में भारती जन्ता पार्टी के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया और साथ ही महंगाई को लेकर ग्यापन भी सापावाई इस मौके पर खेरागर मार्केट में कॉंग्रेस जिलाद द्यक्ष और कारिकरताओं ने थाली लेकर व्याली निकाले और विरोध प्रदर्शन करते हुए नारे लगाए कॉंग्रेस जिला अद्यक्ष रागवेंद्र सिंग मीनू और कारकरताओं के विरोध प्रदर्शन को देखकर मौके पर खेरागर थाना प्रभारी बल्वान सिंग पुलिस बल के साथ पहुचे पूरे देश को मालम है कि जिस समय कोरोना काल चल रहा था उस समय लोगों ने जायटें बंद करादी मौंबती जलेगी थालियां बजबादे हम यह पूछना चाहते हैं कि थाली बजाने से कोरोना खतम हो जाएगा लॉकडाउन खतम हो जाएगा या जो लोग बीमारे वो ठीक हो जाएगे है आध देश 21 सदी में गुजर रहा है हम लोग जानते हैं कि दवाई खाएंगे तो हम ठीक हो जाएंगे और दवाई नहीं खाएंगे हम लोगों को मालम है कि हमारी तभी खराब हो सकती है इन लोगों को थाली और वाली के संगेत्रें देना चाहते हैं कि इन ल पेट्रोल डीजल और गैस की जीस्टी के दाइरे में इसको भारत सरकार कर देगी तो सरकार को राजस्ट के सास्थ भारत की जनता और वैपारियों को भी बहुत रहात मिलेगी कोविट नाइटनीन में सबसे ज़्याद नुक्सान धमी और वैपारी को ही हुआ है और डीजल प प्रद्धी हो रही है जिसे वैपारी आम जन मानस सारा परिसान है प्रदान मंत्री जी अपील है कि पेट्रोल के और डीजल के डाम कम करें जो जो जन मानस में अच्छाई और जन मानस में एक खुसी की लहर हो क्योंकि एदा गैस के अभी 25 रुपे गैस के बढ़े हैं वह ज प्रदेश की सबी सड़कों को गड़ा मुक्त बनानी का एलान किया था एक इस एलान के बाद प्रदेश की सड़कों को गड़ा मुक्त बनानी का काम भी शुरूर किया गया लेकिन कुछी दिनों बाद यह एलान सरकारी कागजों तक की सीमित रह गया हमीरपूर जनपत की समाजवादी पार्टी के नेताओं ने ब्लॉक प्रमुक चुनाओं के नामांकर का पर्चा नहीं देने का प्रशासन पर आरोप लगा है। जिस तरह से आप पिछले प्रक्रण से ही देख रहे हैं कि जिला पंचायत अध्या चुनाओं को लेकर जिस तरह से आपने देखा इसी कचारी गेट पर किस तरह से अंदर घुसे हुए भाजपा के प्रत्यासी के गुंडूवन जो मारा पीटा हमारे समाजवादी करताओं को आज फिर उसी चीज़ को इस ब्लाक पर नुखी के चुनाओं में रिपीट किया जा रहा है यहां पर गुलर शहर के कोटवाले खुरजानगरे लाके में एक युवा को ताबर तोड़ गोलियों से भून कर गंभी रूप से घायल कर दिया गया वही पड़ी जनों का रूप है कि पिछले कई दिनों से दबंगों के द्वारा चौत के रुपे मांगे जा रहे हैं और रुपे ना देने पर बदमाशों ने फाइरिंग की जिसकी वज़ा से हालत नाजुक बनी हुई है और उन्हें निजी एस्पिताल में बढ़ती कराए गया है कि मेरा नाम जोभी है मैं उनकी सबसे बड़ी लड़की हूं इस बात पर मारी क्योंकि वो लोग करते हैं कि साइग कहीं भी जगे जो भी इनसान थोड़ा खाएगा कमाएगा वहीं कट्टे वट्टे लेकर चले जाते हैं उनको धंकिये देते हैं उनसे लवरस्ती पैसे ची लेते हैं सरे आम गुंडागर्दी करते हैं इनकी शहर में तिनी गुंडागर्दी चाल हुए यह नब मुल्ला नवाव देगे आज रातरी में लगबग 10 बज़े एक व्यक्ति एसान उत्रहवीव निवासी खवेश ज्यान थाना खुर्जा शेत्रांत कगत उम्र इनकी कर पहुंचे थे पसाती पुलिस को सुचना दी गई थी कि जब यह अपने एक रिष्टेदार के साथ मौला बारादरी पंजाब यान खुर्जा में बैठकर खाना खा रहे थे तो अचानक कुछ लोग जो इनके परिचित भी थे वहां पहुंचे और इनके उपर गोली चिल बना कर तलाश की जा रही है फिलाल करीबस अतना ही फिर हादर हूंगे स्वस्त रहिए सतरक रहिए और देखते रहिए प्राइम टीवी